Hello friends, welcome to my channel. आज हम plastic wire से एक stand flower बनाएँगे फ्रेंड्स। देखिए इसी डिज़ाइन का बनाएँगे। ये flower design बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। अगर आप plastic wire से कुछ बनाने नहीं भी जानते हैं तो भी आप इसको बहुत ही आसान तरीका से बना सकते हैं फ्रेंड्स। ये flower बनाना बहुत ही ईजी है। देखिए फ्रेंड्स, ये flower को हम बहुत सारा कलर में बनाए हैं। आपको जो कलर का ठीक लगता है फ्रेंड्स, आप उस कलर में इसको बना सकते हैं, या तो आप सभी कलर का बना के एक स्टैंड में इसको सेट कर सकते हैं। देखिए सभी का कलर चेंज है पर साइज़ सभी का सेम है फ्रेंड्स। अगर आप लोग को ये डिज़ाइन ठीक लगता है तो वीडियो को पूरा देखिए, आगे हम बहुत अच्छे से स्टेप बाय स्टेप बताएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम पाँच फीट का एक रनिंग wire लिए हैं और इसको अगर बिलत से नापिएगा तो आठ बिलत होगा फ्रेंड्स। देखिए हम इसको चार बार करते हुए इसको नापे तो देखिए दो बिलत हुआ, तो चार दूना आठ बिलत हुआ फ्रेंड्स। तो अब हम flower बनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, wire का किनारा पकड़े हैं और दो उंगली के ऊपर इसको रखेंगे इस तरह से, और wire का रॉन्ग साइड को ऊपर रखेंगे और उंगली के ऊपर wire को तीन बार रोल करना है इस तरह से। देखिए एक हुआ और इसके ऊपर पे दूसरा बार रोल करेंगे इस तरह से, फिर इसके ऊपर पे तीसरा बार रोल किए तो तीन बार रोल पूरा हो चुका फ्रेंड्स। इसको उंगली पर से नीचे करेंगे इस तरह से। आप एक उंगली पे भी रख के इसको रोल कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो फिर से हम इसके ऊपर रोल करेंगे इस तरह से। देखिए दो wire के बीच में थोड़ा सा गैप है और फिर से हम तीसरा रोल करेंगे इस तरह से। तो फिर देखिए दो और तीन wire के बीच में थोड़ा सा गैप है, तो इसी तरह से गैप रखते हुए थोड़ा आगे तक हम रोल कर लेते हैं। देखिए ये नीचे तीन wire हुआ तो और हम दो बार करेंगे। तो देखिए यहाँ नीचे चार wire हुआ और फिर से एक ये लास्ट बार रोल करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये ऊपर वाला छोड़ के नीचे पांच wire हो चुका है। तो हम पाँच फीट का wire लिए थे फ्रेंड्स, पाँच फीट में इतना बड़ा ही flower बनेगा। तो हम लास्ट wire को डबल करेंगे इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, लास्ट वाला फंदे में हम wire को डबल किए हैं, पूरा सटा के एक फंदे और डाले हैं, जिससे कि किनारे का wire थोड़ा मोटा होगा तो देखने में ज़्यादा सुंदर लगेगा। देखिए फ्रेंड्स, ऊपर पे इस तरह से फंदे डालना है और बीच के साइड से सभी wire को निकाल देंगे इस तरह से। देखिए हम नीचे तरफ से डालें और ऊपर की तरफ निकाल दिए और फिर हम फंदे के बीच में wire को डालते हुए पीछे साइड करेंगे और अब सभी wire का सीधा तरफ ऊपर रखते हुए इसको टाइट कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, सभी wire का सीधा साइड ऊपर की तरफ रख रहे हैं और इसको टाइट कर दिए। तो देखिए एक गांठ लग गया। अब हम wire को आगे करते हुए फिर हम पीछे साइड करेंगे। देखिए पीछे साइड एक फंदे बन रहा है तो इसको गांठ का लेफ्ट साइड रखना है इस तरह से, और फिर ये फंदे के बीच में wire को डालते हुए सभी wire को पीछे साइड कर देंगे।
इस तरह से, और इसको टाइट कर देंगे। फिर हम इसको आगे के साइड करते हुए पीछे साइड करेंगे। और ये फर्स्ट गांठ जो है फ्रेंड्स, तो इसको हम डबल करेंगे इस तरह से। देखिए ये बीच का गांठ को हम डबल कर रहे हैं। देखिए हो गया। फिर हम wire को आगे करते हुए पीछे साइड करेंगे। देखिए पीछे साइड एक फंदे बन रहा है, तो इसको गांठ का राइट साइड रखना है और फंदे के बीच में सभी wire को डालते हुए पीछे साइड कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा तीन गांठ पूरा हो चुका है। बीच का गांठ को हम डबल किए हैं फ्रेंड्स, और दोनों तरफ का गांठ सिंगल ही है। आप सभी गांठ को डबल कर सकते हैं। तो अब हम इसमें wire को सेट करेंगे। तो देखिए मेरा wire थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा बच गया है क्योंकि हम सभी गांठ को डबल नहीं किए हैं। तो अब हम इसको कट कर देंगे, एक बिलत ज़्यादा है फ्रेंड्स। तो देखिए हम wire को पहले तिरछी कट कर लिए हैं। तो अब हम wire को flower में सेट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, गांठ का राइट साइड से wire डालना है इस जगह। देखिए हम गांठ का नीचे से wire को डालेंगे और तीनों गांठ का लेफ्ट साइड में wire को निकालेंगे, इस तरह से अंदर करना है। और तीनों गांठ का लेफ्ट साइड में wire को निकालेंगे इस तरह से। तो अब हम इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। तो देखिए wire का सीधा तरफ ऊपर हो रहा है फ्रेंड्स। तो देखिए मेरा तीनों गांठ अच्छे से सेट हो चुका है। तो आप ऐसे भी flower को stand में सेट कर सकते हैं। अगर आपके पास पत्ती है फ्रेंड्स तो आप इसमें सेट कर दीजिए तो ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो देखिए हम दो तरह का पत्ती लिए हैं फ्रेंड्स, एक डिजाइन का दो पत्ती है और दूसरा डिजाइन का एक पत्ती है। तो इस तरह से हम पत्ती को flower में सेट करेंगे। देखिए दोनों पत्ती को दोनों तरफ रखते हुए डाले हैं और ये छोटा वाला पत्ती को हम पीछे साइड से डालेंगे इस तरह से। तो ये नीचे तरफ झुका हुआ रहेगा तो ज़्यादा सुंदर लगेगा। देखिए बहुत ही प्यारा flower बनके तैयार हो चुका है। हम पाँच फीट का wire लिए थे फ्रेंड्स। पाँच फीट का wire में मीडियम साइज का flower बनता है। अगर आप इससे छोटा wire लेंगे तो छोटा flower बनेगा और आप बड़ा wire लेंगे तो इससे बड़ा flower बनेगा। आपको जैसा ठीक लगता है आप वैसा wire से बनाइए। देखिए दोनों flower सेम बना है फ्रेंड्स। तो आप लोग को कैसा लगा ये flower design कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरा वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, जिससे कि हम इस तरह का न्यू न्यू डिज़ाइन आप लोग के साथ शेयर करती रहूँगी। तो तब तक के लिए bye friends, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।